हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है। देखो यहाँ पर फाइंड डेरिवेटिव करना है इन सब के लिए आपको, तो एक काम करते हैं इन सबको y के इक्वल मान लेते हैं या z के इक्वल मान लेते हैं ना, ठीक है। और ये जो वैल्यूज दे रखी है इन सबको मैं नेम दे देता हूँ। क्या नेम दूँ? इसको आप capital A, capital B, capital C, capital D name दे दो, है ना। तो देखो कैसे सॉल्व करते हैं हम। Capital A equals to x की पावर एक्स है, है ना। बोथ साइड लॉग लगा लें, log A equals to log x की पावर एक्स। मुझे A dash, B dash, C dash और डी डैश पुट करना है आप, तब निकलेगा सॉल्यूशन, है ना। लॉग ए का क्या होगा, वन अपॉन ए और ए डैश, पावर आगे आ जाएगी, पहले ही कर दिया एक स्टेप, ठीक है। पहले लॉग ए रहेगा, पावर आगे आएगी। अब डिफ्रेंशिएट करो बोथ साइड। देखो अपन इनको डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हैं, बट मेरा पॉइंट ये है कि आप इनको अलग अलग सॉल्व करना, गलती होने के चांस कम रहेंगे ना। One upon A, A dash, u into v लगा रहा हूँ, एक्स एज इट इज रखा, लॉग एक्स का क्या हो जाएगा one by x, log x as it is, x का क्या हो जाएगा वन, ए को वहां भेज दो, ए डैश का आंसर क्या आ गया, ए एक्स एक्स चला गया, one plus log x. A का मतलब वही वाली वैल्यू जो शुरू में मानी थी आपने, x x one plus log x. This is your first equation. आ जाओ सेकंड पर, b इक्वल्स टू ए की पावर एक्स है ना, <clears throat> ए कांस्टेंट है, log b equals to log a x। सबसे पहले पावर आगे आएगी, ठीक है, x आगे आ गया log a। अब वही differentiate one upon b, b dash, x को एज इट इज रखा, log a का DIFFERENTIATION क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि a कांस्टेंट है, ठीक है, प्लस log a और x का क्या हो जाएगा वन, b डैश का वैल्यू क्या आएगा b, ये तो जीरो हो गया, ओनली log a, b का वैल्यू वही है a x dot log a। This is your second equation. Third देखो, c इक्वल्स टू x की पावर a, ठीक है, आ, फिर डिफरेंशिएट करो, c dot c dash, power आगे नहीं ली यार, एक सेकेंड, एक स्टेप, ठीक है, पहला पावर आ जाएगी log x। अब डिफरेंशिएट करो, a कांस्टेंट है ध्यान रखना, केवल log x का DIFFERENTIATION होगा वन बाय एक्स इसके अंदर, है ना। c को यहाँ भेज दें, so c dash equals to c a upon x। c की वैल्यू वही होगी जो गिवन थी हमारे पास, x की power a, a upon x, इन दोनों को मैं यूज कर सकता हूँ a माइनस वन करके, third equation, four देखो, फोर तो क्या है, कांस्टेंट है, d इक्वल्स टू ए की पावर ए, तो d का डिफरेंशिएट मतलब सीधे जीरो हो जाएगा, पूरा कांस्टेंट हो गया ये, समझ गए, क्लियर है। अब जो आपका क्वेश्चन था, अगर मान लो equation z equals to a plus b plus c plus d था, और अगर मुझे z डैश निकालना था, यानी a dash plus b dash plus c dash plus d dash, तो मुझे इनकी वैल्यू पुट करनी थी। A डैश की वैल्यू क्या देखो, x x log x, b dash की वैल्यू क्या है, ए एक्स लॉग ए, है ना, सी डैश की वैल्यू क्या है, x a a a upon x, और इसकी वैल्यू क्या है, जीरो, ठीक है। अब आप चाहो तो यहाँ पर या तो एलसीएम ले लो, और नहीं तो डायरेक्टली आप, मैंने बताया आपको यहाँ पर हिंट, x की पावर वन हो रही है तो x की पावर a माइनस वन हो जाएगा, फिर a हो जाएगा, है ना, ये भी कर सकते हैं, ठीक है। So this is complete question number four for exercise 5.2।